आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आंचल। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। इस दिन सिनेमाघरों में दस्तक देगी अल्लू अर्जुन की पुष्पा 2, रिलीज डेट को लेकर सामने आया बड़ा अपडेट। साउथ सुपरस्टार अल्लू अर्जुन लंबे समय से अपनी अपकमिंग फिल्म पुष्पा 2 रूल को लेकर सुर्खियों में छाए हुए हैं। हाल ही में अभिनेता को फिल्म पुष्पा के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार भी सम्मानित किया गया है। अल्लू अर्जुन राष्ट्रीय पुरस्कार जीतने वाले पहले तेलुगु अभिनेता बन गए हैं। एक्टर के फैंस की उनकी आगामी फिल्म पुष्पा 2 का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इस बीच यह खबर है कि अल्लू अर्जुन की वह मच अवेटेड फिल्म जल्द ही रिलीज होने वाली है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक्टर की फिल्म की रिलीज डेट तय हो गई, 2024 में रिलीज होगी। रिपोर्ट्स की यह दावा किया है कि अल्लू अर्जुन की बहुप्रतीक्षित फिल्म पुष्पा 2 22 मार्च 2024 को रिलीज होगी। हालांकि निर्माताओं की ओर से फिल्म की रिलीज डेट को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म की शूटिंग कुछ हफ्तों के भीतर खत्म होने वाली है और फिल्म के मेकर्स पोस्ट प्रोडक्शन शेड्यूल करने की योजना बना रहे हैं। पुष्पा द राइज की सीक्वल है पुष्पा 2 द रूल्स। कुछ हफ्ते पहले पुष्पा 2 के निर्माताओं ने फिल्म से अल्लू अर्जुन का फर्स्ट लुक जारी किया था। पोस्टर में अभिनेता को साड़ी पहने और दाहिने हाथ में बंदूक पकड़े हुए दिखाया गया था। इस पोस्टर ने इंटरनेट तक तहलका मचा दिया। सुकुमार के निर्देशन बने पुष्पा 2 द रूल साल 2021 में आई उनकी फिल्म पुष्पा द राइज का सीक्वल है। फिल्म में अल्लू अर्जुन की रश्मिका मंदाना और फहद फासिल अपनी भूमिकाओं को दोहराते नजर आने वाले हैं। फिल्म ने दर्शकों के बीच भारी उत्साह पैदा कर दिया है। अब आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। सोशल मीडिया पर प्राइवेट फोटो लीक होने पर पाकिस्तानी एक्ट्रेस का हुआ बुरा हाल। पाकिस्तानी एक्ट्रेस माहिरा खान का जादू तो हर तरफ चलता है, उनकी खूबसूरती का तो हर इंसान दीवाना है, लेकिन कोई भी उसकी पर्सनल लाइफ के इस दौरान के बारे में नहीं जानता है, जिसकी वजह से माहिरा खान डिप्रेशन का शिकार हो गई थी। खुद इस बात का खुलासा शाहरुख खान की हीरोइन माहिरा खान ने अब किया है। पाकिस्तानी अभिनेत्री माहिरा खान का खुलासा। पाकिस्तानी अभिनेत्री माहिरा खान पाकिस्तान की सबसे दमदार एक्ट्रेसेस में से एक है। वह भारतीय फिल्म इंडस्ट्रीज का भी हिस्सा रही, लेकिन उरी अटैक की वजह से माहिरा खान bollywood में ज़्यादा टिक नहीं पाई। अपनी पर्सनल लाइफ और प्रोफेशनल लाइफ दोनों को लेकर हमेशा ही सुर्खियों में बटोरने वाली माहिरा खान ने एक लेटेस्ट इंटरव्यू में खुलासा किया है कि वह डिप्रेशन का शिकार हो गई थी। माहिरा खान ने कहा कि मैंने फिल्म राइस पूरी कर ली थी और सब कुछ ठीक चल रहा था, फिर अचानक यह हमला हुआ। राजनीतिक रूप से सब कुछ गड़बड़ हो गया, चीज़ें बहुत बिगड़ गई, लेकिन मैं डरती नहीं थी, लेकिन मुझे धमकी दी गई थी। लगातार ट्वीट, मुझे कॉल आते थे और बहुत डरावने वह थे। मैं सिर्फ इतना चाहती थी कि मैं फिल्म का प्रचार करने भारत जा नहीं जा सकती है, लेकिन फिल्म पाकिस्तान में रिलीज़ हो जाए, क्योंकि मेरे देश के लोग शाहरुख की फिल्म देखना चाहते थे। अब आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। इस दिन से शुरू होगा सलमान खान का बिग बॉस 17। अंकिता लोखंडे, विकी जैन के साथ ये कंटेस्टेंट हो सकते हैं शामिल। बिग बॉस ओटीटी 2 के सफल सीजन के बाद अब फैन सलमान खान के चर्चित रियलिटी शो बिग बॉस 17 का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, लेकिन अपने इस पसंदीदा शो के लिए फैंस को और थोड़ा इंतजार करना होगा, क्योंकि इस साल बिग बॉस सितंबर में नहीं बल्कि अक्टूबर में शुरू होने जा रहा है। बिग बॉस 17 का प्रीमियर अक्टूबर 21 को होगा और इस बार सेलिब्रिटी कपल वर्सेस सिंगल की थीम बिग बॉस के घर में देखने मिलेगी। मशहूर टीवी कपल नील भट्ट, ऐश्वर्या शर्मा और एलिस कैसल कंवर ढिल्लों को बिग बॉस के लिए फाइनल किया गया है। अब इन दोनों के साथ साथ अंकिता लोखंडे और विकी जैन का भी घर के अंदर जाना लगभग तय हो गया है। इन दो जोड़ियों के अलावा प्रिंस नरूला, युविका चौधरी, अली गोनी, जैस्मीन भसीन, करण कुंद्रा, तेजस्वी जैसे सेलिब्रिटी कपल को भी बिग बॉस 17 में बतौर मेंटर जुड़ने के लिए अप्रोच किया गया है। बिग बॉस ओटीटी 2 के कंटेस्टेंट भी हो सकते हैं शामिल। बिग बॉस 17 में बिग बॉस ओटीटी सीजन 2 से भी कुछ कंटेस्टेंट शामिल हो सकते हैं। मनीषा रानी, जिया शंकर, अविनाश सचदेव जैसे कई एक्स कंटेस्टेंट को भी शो में देखा जा सकता है। इन सभी के अलावा बतौर सिंगल जेनिफर विकेट, मोहसिन खान, सुरभि जोशी, अंजलि अरोड़ा, इस्माइल दरवाज के बेटे आवेज दरवाज, बसीर अली और कैट क्रिस्टन जैसे कई सेलिब्रिटी के नाम भी चर्चा में हो रहे हैं। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टालिंक, ट्विटर, हाइकू, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला ब्रेक का, सो ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।